जय माता दी दोस्तों, Puja shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे, पितृ दोष की समस्या किस प्रकार से होती है, कुंडली के किस भाव में देखकर पितृदोष का पता जो है आसानी से लगाया जा सकता है, किस प्रकार के लक्षण होते हैं जिससे कि व्यक्ति जान सकता है कि उसके जीवन में पितृदोष है या नहीं। सबसे पहले पितृदोष को लेकर कई लोगों ने भ्रांतियां जो हैं समाज में फैला रखी हैं कि पितृदोष की समस्या के बाद जो है व्यक्ति को काफ़ी कष्ट होते हैं। कई बातें उसमें से जो हैं हमारे शास्त्रों में नहीं कही गई हैं, फिर भी लोगों द्वारा ये चीज़ें फैलाई जा रही हैं। तो सबसे पहले अगर आपके पास आपकी कुंडली है तो आप खुद अपने घर में ही देख सकते हैं कि आपके जीवन में पितृदोष की समस्या है या नहीं है, या घर के किसी सदस्य को है या नहीं है। इसके लिए आप किस प्रकार से ग्यारह ऐसे प्रमुख जो चीज़ें हैं वो कर सकते हैं जिसके बाद आपके जीवन से पितृदोष की समस्या जो है ख़त्म हो जाएगी और उसका जो असर है, यानी अगर पितरों की आप पर कृपा दृष्टि होती है तो आपके जीवन में नौ ग्रह शांति अपने आप होने लगती है। उसके बाद ना तो आपको कोई ग्रह सताता है, ना ही शनि दोष किसी प्रकार से आपको दूषित कर पाता है और ना ही राहु केतु का कोई भी दुष्प्रभाव जो है आपके जीवन में पड़ पाता है। पितृ यानी जो हमारे पूर्वज होते हैं, जिनके ही हम संतान होते हैं, उन्हीं का आशीर्वाद जो है हम पर या हमारी आने वाली पीढ़ियों पर होना बहुत ज़रूरी होता है। क्योंकि अगर आपके पितृ आपको छाया नहीं देंगे या उनकी तरफ से जो पूजा पाठ है उसका फल आपको नहीं प्राप्त होगा तो आपके जीवन में आपको आने वाले समय में जो है सुख में कमी देखने को मिल सकती है। कई लोगों को पितृदोष की समस्या के कारण संतान में भी काफ़ी जो है प्रॉब्लम आती है, उन्हें संतान की प्राप्ति नहीं होती है और कई बार इसका असर जो है उनके जीवन पर भी काफ़ी नकारात्मक पड़ता है। उनके व्यापार जो होते हैं एकदम से बंद हो जाते हैं। पितृदोष की समस्या के कारण ही जीवन में जो है चलता चलता व्यापार जो है एकदम से रुक कर ग्राहकी एकदम कम हो जाती है। जिस प्रकार से इसे अब सरल भाषा में समझाने की कोशिश करेंगे कि जिस प्रकार से पूरे ब्रह्मांड के देव जो होते हैं, यानी जो ईश्वरीय शक्तियाँ होती हैं, जो पॉजिटिव एनर्जीज होती हैं, जो एंजल्स होते हैं, वो पूरी इस ब्रह्मांड को जो है प्रोटेक्ट करते हैं ताकि किसी भी प्रकार की नकारात्मकता जो है ना पड़ पाए। तो सभी जो मनुष्य होते हैं उनके अपने कर्म होते हैं, परंतु उन कर्मों का जो भी फल होता है, अगर आपके पितरों की तरफ से आशीर्वाद मिलता है तो वो जो अच्छे कर्म होते हैं उनका दुगना तिगना फल या उससे बहुत ज़्यादा फल जो है आपको प्राप्त होने लगता है। अगर आप किसी मनुष्य को देखेंगे, अगर उनके पितरों की कृपा दृष्टि उन पर होती है तो कई बार उनके कार्य जो हैं बहुत मुश्किल से मुश्किल भी बड़ी आसानी से बन जाते हैं। ये आपकी हथेली में लाइन एक होती है, उसे देखकर भी बताया जा सकता है कि आपके पितरों की कृपा दृष्टि आप पर है या नहीं। कई भी बड़ी मुसीबतों से पितृ जो है आपकी रक्षा करते हैं, अकाल मृत्यु से पितृ आपकी रक्षा करते हैं, दुर्घटनाओं से पितृ आपकी रक्षा करते हैं।
इसीलिए जब हमारे शास्त्रों के अनुसार जब श्राद्ध पक्ष पक्ष आता है या पितरों का जो पक्ष आता है, उस समय पर उनकी सेवा भाव करना या उनके निमित्त जो है दान करना बहुत ज़रूरी बताया गया है, क्योंकि उनके जो भी अच्छे कर्म होते हैं, उनकी पूजा पाठ होता है, उनके फल जो होते हैं हमारी आने वाली पीढ़ियों को मिलने लगते हैं। आप अगर जो कर्म करेंगे, आप जो भी यज्ञ पूजा पाठ या दान करते हैं, उसका पूरा फल आपकी संतान को मिलता है, उसके बाद उनके आने वाली पीढ़ियों को प्राप्त होता है। एक तरीके से आप जो है आने वाली पीढ़ियों को अपनी तरफ से जो है प्रोटेक्शन शील्ड, इसे आप एक तरीके से कह सकते हैं, या बहुत पॉजिटिव एरा ऑरा जो होता है अपने घर के आसपास बनाते हैं, जिससे कि आने वाली पीढ़ियों को सभी प्रकार की सुख समृद्धि और धन जो है प्राप्त होने लगे। अब जन्म कुंडली के माध्यम से समझेंगे कि पितृदोष जो है किस प्रकार से आपके जीवन में असर करता है या किस प्रकार से भाव देखकर आप इसका पता लगा सकते हैं। जन्म कुंडली में यहाँ लग्न कुंडली की हम बात करेंगे, नवांश कुंडली के जो अलग भाव होते हैं या जन्म कुंडली आप सभी के पास होगी, उसमें आप लग्नेश से एक नंबर का घर गिनती करते हुए बारह भाव जो है उसे गिने और उसके बाद अब आप देखिए कि जन्म कुंडली में दूसरे, चौथे, पांचवें, सातवें और नौवें, दसवें भाव में अगर सूर्य, राहु या सूर्य और शनि की युक्ति स्थित हो तो ये जो है पितृदोष माना जाता है। यानी अगर आपकी कुंडली के दूसरे, चौथे, पांचवें, सातवें, नौवें, दसवें भाव यानी कि ये जो घर हैं, इन सभी में एक युक्ति बनेगी जिसमें सूर्य और राहु साथ में विराजमान होंगे या फिर सूर्य और शनि एक साथ विराजमान होंगे इनमें से किसी भी घर में, तो ये जो है पितृदोष की समस्या को उत्पन्न करता है। सूर्य यदि तुला राशि में स्थित होकर राहु या शनि के साथ युक्ति करे तो भी इसके अशुभ प्रभाव जो हैं आपको और ज़्यादा देखने को मिलते हैं। यानी आपको पितृदोष की समस्या के साथ साथ और भी ज़्यादा जो है थोड़े दूषित फल या प्रभाव आप इसे कह सकते हैं, इनमें वृद्धि हो जाती है। इन ग्रहों की युक्ति से जिस भाव में ये होंगे उस भाव से संबंधित व्यक्ति को कष्ट और परेशानी अधिक से अधिक देखने को मिलेगी और हमेशा वो परेशानी बनी रहेगी। लग्नेश यदि छठे भाव, बारहवें भाव या फिर लग्न में राहु हो तो पितृदोष तब भी आपको जो है परेशानियां देता है। अगर आप कुंडली की थोड़ी बहुत जो मिनिमम जानकारी होती है अगर वो भी आपको पता होगी तो आपको पता होगी कि कुंडली का हर भाव जो है कुछ ना कुछ कहता है। यानी अगर लग्न है तो वो आपके बारे में बताएगा, दूसरा भाव आपकी माता के बारे में बताएगा, आठवां भाव आपकी दूसरी चीज़ों के बारे में बताएगा। इसी प्रकार से व्यय भाव होता है, सम, जो आपकी समृद्धि का भाव होता है, आय जो धन के आगमन का भाव होता है। तो जब ये युक्तियाँ जो कि सूर्य राहु या सूर्य शनि की युक्ति इनमें से किसी भी भाव में बैठ जाती है तो आपके जीवन में पितृदोष की समस्या आने लगती है।
अब ये तो हो गई जिनके पास कुंडली होती है वो किस प्रकार से पितृदोष की समस्या को देख सकते हैं, समझ सकते हैं, या उन्हें पितृदोष किस प्रकार से देखना है। अब अगर आपके पास कुंडली अगर नहीं है, जन्मतिथि नहीं पता है, कईयों के पास नहीं होती है, या फिर जन्म कुंडली होने के बावजूद भी आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो कुछ प्रमुख लक्षण होते हैं जिससे आप पहचान सकते हैं कि आपके घर में या आपके जीवन में पितरों का आशीर्वाद है या उनकी जो एक प्रकार से जो दोष है वो लगा हुआ है। तो सबसे प्रमुख कारण तो होता है संतान प्राप्ति ना होना। अगर नव दंपति जो होते हैं या आपके घर में कोई नवविवाहित जोड़ा होता है और वह काफ़ी प्रयास कर रहा है संतान के लिए और उन्हें संतान प्राप्ति नहीं हो रही, क्योंकि आ, आ, हमारी वेबसाइट पे या जब मैं टैरो की रीडिंग करती हूँ या जो हमारा दूसरा चैनल है Puja shakti, आप सभी जानते हैं, उस पर भी जब हम फ्री रीडिंग्स देते हैं तो सबसे ज़्यादा सवाल जो होते हैं संतान ना होने के कारण ही पूछे जाते हैं आज के समय में। तो मैं सभी से कहूँगी कि आपकी जन्म कुंडली ये जो होती है उसे ज़रूर दिखवाएं ताकि आपको पता लगे कि कहीं इनमें से कोई युक्ति तो नहीं है, क्योंकि संतान की प्राप्ति ना होना पितृदोष का सबसे प्रमुख कारण होता है, ताकि आपकी आने वाली जो पीढ़ियां हैं, जब हम किसी नवविवाहिता को आशीर्वाद देते हैं तो हमेशा कहते हैं सौभाग्यवती रहो तथा पुत्र पौत्र या संतान परंपरा आपके जीवन में बनी रहे। संतान परंपरा जब बनती है, आशीर्वाद स्वरूप जब ये चीज़ें कही जाती हैं तो आने वाले समय में जो है आपकी पीढ़ियों को वो आशीर्वाद फलता जाता है। अब हमारे जो पितृ, हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं वो हमें आशीर्वाद नहीं देंगे तो आने वाले समय में जो है हमें वो सुख नहीं प्राप्त होगा। तो आप सबसे पहले अपनी कुंडली को दिखवाएं, उसके बाद संतान ना होना विवाह के बाद कई सालों तक, और साथ ही साथ जो गर्भ में पल रहा शिशु है वो सुरक्षित ना रहे, यानी कि कई बार जो है मिसकैरेज हो जाता है, कई बार कई वजहों से हो जाता है, पता नहीं लग पाते हैं कारण। तो सबसे पहले आप इसकी जांच करवाएं कि आपके घर में या आपके कुंडली में कोई पितृदोष की समस्या तो नहीं है। इसके अलावा अगर व्यक्ति को मानसिक परेशानी लगातार बनी रहती है, चिंताएं बहुत ज़्यादा रहती हैं, पारिवारिक कलेश बहुत होता है, ख़ास तौर पर अगर आप देखेंगे जब शुक्ल पक्ष से हम कृष्ण पक्ष की ओर जाते हैं, यानी कि जब पूर्णिमा या अमावस्या का समय आता है उस समय पर, या फिर ग्रहण काल जब आते हैं, या बड़े जो रात्रियां होती हैं, प्रमुख रात्रियां जो हमारे शास्त्रों में बताई गई हैं, उस समय से पहले या किसी भी बड़े त्यौहार से पहले आपके घर में जब कोई हंसी खुशी का माहौल हो, कोई मांगलिक कार्य होने वाला हो, उससे पहले अगर कलेश की स्थिति अचानक बन जाती है घर में, तब आप समझ लीजिए आपके पितरों का आशीर्वाद आप पर नहीं है, क्योंकि त्यौहार या मांगलिक कार्य होने से पहले अगर आपके घर में लड़ाई झगड़े अशांति होने लगती है तो सुख की कहीं ना कहीं कमी है, आशीर्वाद की कहीं ना कहीं कमी है। जीवन में बहुत ज़्यादा पैसा कमाने के बाद भी आपके घर में बरकत नहीं होती है, या अचानक कोई आपका पैसा लेकर भाग जाता है, और वो पैसा रिटर्न नहीं करता है या कर्जे की स्थिति अचानक बनती है, चलता व्यापार एकदम से बंद हो जाता है, चलती जैसे नौकरी में प्रमोशन की संभावनाएँ रहती हैं, आप काफ़ी ब्राइट फ्यूचर है आपका, आपने पढ़ाई भी बहुत करी है, नौकरी भी बहुत अच्छी लग गई है, पर अचानक बुद्धि भ्रष्ट होती है और आप वो नौकरी छोड़ देते हैं और उसके बाद आपको दूसरी नौकरी मिलने में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। वो भी जो है आपके पितृदोष की समस्या को बताता है। स्वयं निर्णय लेकर आप बहुत सी परेशानियों को बुलाते हैं, लोगों की सलाह नहीं मानते हैं और अचानक आपकी बुद्धि, जैसे आप बहुत कुशल व्यक्ति हैं, आपको पता है कि जीवन में क्या कार्य करना है क्या नहीं करना, पर अचानक बुद्धि ऐसी भ्रष्ट होती है कि कई जगह ऐसी बार पैसा लगा देते हैं या कई ऐसे कार्य कर लेते हैं जिसके कारण आपके जीवन में समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। ये भी जो है पितृ दोष की समस्या होती है। यदि आप जैसे सरकारी बहुत किसी अधिकारी की नज़रों में काफ़ी वो या तो आपको दुश्मन समझ बैठा है कोई सरकारी अधिकारी या आपके पीछे पड़ गया है, जैसे राजनेता या कोई उच्च का अधिकारी सरकार की तरफ से, पहले के शास्त्रों में जो लिखा गया है वो हमारे राजाओं के द्वारा लिखा गया है कि कोई राजकीय अधिकारी आपके पीछे पड़ जाता है या उसकी तरफ से आपको दंड दिया जाता है, अचानक आपके घर गृहस्थी में जो है कलेश करवाता है, तो उसका कारण होता है पितृदोष। परंतु ये क्योंकि हम आज की बात कर रहे हैं तो हम राजकीय अधिकारी को जो है सरकार की तरफ से जोड़ कर देखते हैं, तो जब सरकारी अधिकारी या कोई बड़ा राजनेता आपके पीछे पड़ जाता है और उसके कारण आपके जीवन में काफ़ी उथल-पुथल का सामना आपको करना पड़ता है, कोर्ट कचहरी के मामले लग जाते हैं, कई बार ऐसी स्थितियां बनती है कि अशांति काफ़ी बढ़ जाती है, तो भी आपके जीवन में जो है पितृदोष की समस्या होती है और आपको इसके लिए जो है अपनी कुंडली की जांच ज़रूर करवानी चाहिए। इसके अलावा आपके घर में जो है मांगलिक कार्य नहीं होते हैं, यानी कि आपके पुत्र या पुत्री के विवाह में जो है काफ़ी समस्या का आपको सामना करना पड़ता है। ये भी जो है आपके आज जैसे आप बहुत कुशल हैं, आपकी अच्छी जगह नौकरी भी लगी हुई है, आपका व्यापार भी बहुत अच्छा चल रहा है, परंतु आपका विवाह बंधन नहीं बन पा रहा है, आपके जीवन में आपको जीवन साथी उस प्रकार से नहीं मिल पा रहा है, या रिश्ते बनते बनते बिगड़ जाते हैं, एंगेजमेंट्स काफ़ी टूट जाती हैं, या रिश्तेदारी में ही जो है कलेश काफ़ी हो जाता है, जिसके कारण जो है विवाह बंधन जो अवसर होता है वो हाथ से चला जाता है। तो इस स्थिति में भी जो है पितृदोष की समस्या को प्रमुख कारण बताया जाता है। परंतु जहां हमारे धर्मशास्त्र ज्योतिष शास्त्रों में पितृदोष की दोष बताए गए, वहीं इससे पीड़ित व्यक्ति के लिए जो है काफ़ी आसान प्रयोग भी बताए गए हैं, जिन्हें कर कर वो है चमत्कारिक रूप से अपने जीवन में सफलताएं प्राप्त कर सकता है। आप अगर काफ़ी परेशान हो गए हैं, मानसिक तनाव भी आपको काफ़ी झेलना पड़ रहा है या तरक्की में काफ़ी बाधाएं आ रही हैं, तो आज यहाँ पर आपको ग्यारह ऐसे प्रयोग बताएंगे जिसको कर कर आप अपने जीवन में जो है खुशहाली का अनुभव कर सकते हैं। सबसे पहले यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में पितृदोष है तो उसे अपने घर की दक्षिण दिशा की दीवार पर अपने पूर्वजों का फोटो लगाकर उस पर जो है ताज़े हार फूल ज़रूर चढ़ाने चाहिए, रोज़ उनका स्मरण करना चाहिए। अपने पूर्वजों का आशीर्वाद लेते रहें, वही आपके दोष को दूर करने का सबसे आसान प्रयोग या उपाय है। इसको करने के बाद आपके जीवन में कभी भी जो है किसी चीज़ की कमी नहीं आएगी। साथ ही साथ जब आप उन्हें याद करके उनका आशीर्वाद लेते हैं तो आपको अपने आप ही आपका ऑरा भी जो है प्रोटेक्ट होता है, आपके घर के आसपास का जो एरिया है वो भी प्रोटेक्शन की ओर जाता है, जिससे कि किसी भी प्रकार की बाधाएं जो हैं उत्पन्न नहीं हो पाती हैं। दूसरा, अपने पूर्वजों के निधन की तिथि पर ज़रूरतमंद ब्राह्मणों को श्रद्धापूर्वक भोजन कराएं। उस भोजन में पूर्वजों की पसंद की वस्तुएं ज़रूर रखें या दान करें। और जब हमारे श्राद्ध पक्ष आते हैं उस समय पर भी उनकी तिथि को याद करते हुए उनकी पसंद का भोजन बनाकर जो है उनके निमित्त जो है आप भोजन का दान या जो यज्ञ होता है वो ज़रूर करें। इससे भी आपके जीवन में खुशहाली ज़रूर बनेगी। संभव हो सके तो अपने सामर्थ्य के मुताबिक जो है गरीबों को कपड़े, अन्न का दान करना भी आपके पितृदोष की समस्या को दूर करता है, आपके तरक्की के मार्ग जो है खोलने लगता है। अगर आप शाम के वक्त दीपदान करते हैं, देह से दीपक जलाते हैं, तो आप नाग स्त्रोत महामृत्युंजय का पाठ अथवा रुद्र सूक्त जो होता है या पितृ स्त्रोत, नवग्रह स्त्रोत का पाठ कर लेते हैं, तब भी पितृदोष की शांति आपको अपने आप अनुभव होने लगती है। इसके अलावा सोमवार की सुबह के समय पर स्नान करके शिव मंदिर में अगर आ, आप जो है आक के 12 या 21 फूल जो होते हैं दही बिलपत्र के साथ शिव जी को अर्पण करते हैं 21 सोमवार तक, तब भी आपके जीवन में पितृदोष का प्रभाव जो है कम होता है तथा मन में काफ़ी खुशियां आती हैं, सभी प्रकार की बाधाएं जो हैं दूर होती हैं, रुकावटें दूर होती हैं, कर्ज मुक्ति, मुक्ति से आपको राहत मिलती है। ये 21 सोमवार तक का कार्य है। आप 21 आक के फूल ले सकते हैं। इससे आपके जीवन में जो है बहुत सारी जो योग्यता है वो बढ़ने लगेंगी, प्रबल अवसर बढ़ने लगेंगे और आपके जीवन में आपको खुशियां मिलने लगेंगी। रोज़ अपने इष्ट देव या कुल देव की पूजा कर कर आप अपने पितृदोष को दूर करने के लिए आशीर्वाद मांगे तथा पूजा पाठ अपने जीवन में लगातार करते रहें, जिससे कि मानसिक चिंताएं आपके पास छू भी ना पाएं। कुंडली में पितृदोष होने पर किसी भी गरीब कन्या का विवाह या उसकी बीमारी में मदद करने से भी पितृदोष की समस्या जो है दूर होती है और आपके पितरों का आपको आशीर्वाद प्राप्त होता है। ब्राह्मणों को गौदान करें, गर्मी में पानी की व्यवस्था करना या कुएं खुदवाना या राहगीरों को ठंडा पानी पिलाने से भी पितृदोष की समस्या का निदान होता है। आपके नवग्रह शांत होते हैं और प्रसिद्धि के अवसर जो है आपको प्राप्त होने लगते हैं। पितरों के नाम पर गरीब बच्चों को आ, मदद करें, स्वर्गजनों के नाम पर अस्पताल, मंदिर, स्कूल, धर्मशाला में भोजन की व्यवस्था करें। इससे भी आपके जीवन में जो है बहुत अवसर प्राप्त होने लगेंगे। साथ ही साथ आपके पितरों को भी शांति मिलेगी और वो जो है आपको भरपूर मात्रा में आशीर्वाद प्राप्त जो है प्रदान करेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन से सदैव सदैव के लिए पितृदोष दूर हो जाए, तो पीपल का जो वृक्ष होता है वो भी हमारे पितरों को साक्षात दर्शाता है। साथ ही साथ कहा जाता है कि इस पे इष्ट देव जो होते हैं विराजमान रहते हैं। तो आप किसी भी मंदिर में, आपके घर से दूर चाहे कोई मंदिर बना हो, आप वहाँ पर जाके एक पीपल का वृक्ष ज़रूर लगाएं और उसके बाद समय समय पर उसकी जो है सेवा भाव करते रहें, जिससे कि आपके जीवन से पितृदोष की समस्या जो है हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाए। साथ ही साथ पीपल के वृक्ष पर दोपहर के समय अगर जल अर्पण करते हैं, वहाँ पर पुष्प, अक्षत, दूध, गंगा जल या काले तिल को भी अर्पण कर देते हैं, तब भी आपके पितरों की तरफ से आपको आशीर्वाद मिलने लगता है। और अपने पितरों से अपनी की गई गलतियों के लिए क्षमा मांगे और उनसे कहें कि जो भी दोष है उसे समाप्त करें। इसके अलावा पी-, जो पितृ दोष होता है उसे दूर करने के लिए जो आपने पीपल का पेड़ बोया है या लगाया है, उसके सामने अगर भगवान विष्णु के मंत्रों का जाप कर लेते हैं या, अ, श्री भागवत गीता का पाठ करते हैं, इससे भी आपके पितरों को शांति मिलती है और ये दोष जो है धीरे-धीरे समाप्त होने लगता है। जब भी आपको समय मिले तो आपके घर पर जो है आपको भागवत गीता का पाठ ज़रूर सुनना चाहिए। इससे आपके घर के वास्तु में भी जो है राहत मिलती है, ठंडक मिलती है, आसपास के जो दोष होते हैं वो समाप्त होने लगते हैं और आपके पितरों को भी शांति मिलने लगती है। और उनके नाम से जब भी आप दीपदान करें या ब्राह्मणों को दान करें तो खुश मन से होकर करें, खिन्न मन से आपको किसी भी प्रकार का दान या कोई कार्य नहीं करना है। जितने प्रसन्न होकर आप उनसे, अ, आशीर्वाद मांगेंगे या उनके नाम से दान करेंगे, उतनी ही प्रसन्नता से वो आपको आशीर्वाद देकर आपके जीवन से जो है पितृदोष की समस्या को दूर करेंगे। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।